चार महीने में सिलेबस पूरा हो जाएगा क्या, अगर अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो? दिमाग में ये कुछ बातें, अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो क्या अब एग्जाम का समय सिर्फ चार पांच महीने बचे हुए हैं, क्या इसमें हमारी पूरी तैयारी हो जाएगी, रिवीजन हो जाएगा और हम एक बेहतर मार्क्स ला सकते हैं? हमारा अच्छा नोट्स कहां मिलेगा, नोट्स कैसे प्राप्त करेंगे? अभी तक नोट्स नहीं बनाए तो नोट्स बनाना होगा आपको। सिलेबस पूरा नहीं हुआ है, सिलेबस क्या पूरा हो जाएगा? अब दिमाग में है हाफ ईयरली के एग्जाम में भी क्या हमारे अच्छे मार्क्स आ सकते हैं? कितने प्रश्न आपके पास हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न कहां है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम नहीं जानते हैं, कैसा क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है इसके बारे में नहीं जानते हैं। पहली बात तो यह आता है कि हमें कोर्स के बारे में सही जानकारी नहीं है, अगर है तो उस सिलेबस को हम पूरा कर सकते हैं कि नहीं, और अब हमारे सब्जेक्ट की हमारी समझ कितनी है, समझ है कि नहीं, ये सारे प्रश्न आपके दिमाग में आ रहे हैं। मन में यह भी है कि 90 प्लस मार्क्स लाने के सपने क्या पूरे हो पाएंगे? बच्चों नमस्कार, मैं vikram singh आप सबको इन्हीं प्रश्नों का जवाब देने वाला हूं और आप बहुत अच्छे से सिलेबस पूरा कर पाएंगे इसकी गारंटी देता हूं। इन बातों को सुनिएगा जो मैं बताने वाले हूं, लेकिन आपको क्लास के अंत तक रहना पड़ेगा, तभी यह संभव है। क्या करना है, हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास समस्या क्या है? पहली समस्या तो यही है कि जैसे जैसे समय गुजरते जा रहा है दिलो दिमाग में डर पैदा हो रहा है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि डर से हम बहुत अच्छा कर लेते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि डर से हम कुछ नहीं कर पाते। डर लगे तो हथियार डाल देते हैं, भैया हो गया हमारा, जो करना है आप कर लीजिए। लेकिन एक और है, हिम्मत आपको करने होंगे, तैयारी आपको करने होंगे, लेकिन वो कैसे कर सकते हैं? बहुत कम समय है तो क्या हम तैयारी करें, कैसे करें? क्या हम अपनी तैयारी को बेहतर करें और उसको करने के लिए हम क्या सुधार लाएं, क्या करें? मतलब मैं यहां पर कोशिश करूंगा जो समय बीत गया उसे सोचने की जरूरत नहीं है। हमें आगे के स्टडी जे अपनाना है। जो बीत चुका है उसे आप कुछ भी नहीं कर सकते, लेकिन जो आने वाला समय है उसे बेहतर बना करके आप अपने बेहतर रिजल्ट के लिए, बेहतर भविष्य के लिए आप कदम उठा सकते हैं।
आपको करना क्या हो सकता है इसके बारे में बात करूंगा। सबसे पहले बात करूंगा कि ये जो चार महीना, कौन से चार महीना बेटा, अगस्त चल रहा है, अगस्त का बस शुरुआत नहीं हुआ है बेटा, अगस्त के 10-11 दिन निकल चुके, समझ लीजिए 10-11 दिन निकल चुका है आज। और ये 11 दिन निकलने के बाद सोच लो 15 दिन निकल गया, क्योंकि 15 तारीख की आप तैयारियां चल रही है स्कूलों में, 15 अगस्त की स्वतंत्रता दिवस, इंडिपेंडेंस डे। तो क्या अब आधा अगस्त तो निकल गया। अगस्त के बाद हम सीधा काउंटिंग करते हैं, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, चार महीना। इन चार महीनों में क्या हम पूरा कर सकेंगे अपना सिलेबस, अपनी पढ़ाई, अपनी समझ, अपनी क्षमता को पूरी तरह से उपयोग कर सकेंगे और उससे एक बेहतर रिजल्ट ला सकेंगे? इसके लिए हम क्या करें बच्चों? एक चीज और सोचो, कुछ आ, मैं अगर ज्यादा दूर नहीं जाऊंगा तो बिहार वाले, बिहार बोर्ड का एग्जामिनेशन एक फरवरी से हो जाता है स्टार्ट। अगर दिसंबर तक की हमारी पूरी तैयारी हो जाए तो जनवरी में हम रिवीजन कर सकते हैं, जनवरी भर रिवीजन कर सकते हैं। और एक बात और सोचो, दिसंबर तक अगर आपकी तैयारी हो जाती है तो जनवरी में पूरा रिवीजन एकदम कॉम्पैक्ट रिवीजन हो जाएगा, जिससे आप बेहतर रिजल्ट आ सकते हो। इसी तरह से अगर यूपी वाले बच्चों की कहें तो वो 15 फरवरी में स्टार्ट होता है, 10 15 10 15 दिन 20 दिन का गैप होते जाता है, यानी अंतर आता है सबके बोर्ड, हिंदी मीडियम बोर्ड वाले बच्चों का एग्जामिनेशन होने में। यानी लगभग सभी बच्चों का एग्जामिनेशन इन्हीं फरवरी मार्च के आसपास हो ही जाता है। तुम समझ लो आपके पास आज से देखा जाए तो चार महीना है अच्छी तैयारी करने का, क्योंकि अच्छी तैयारी का मतलब है कि उसे सीखेंगे भी, समझेंगे भी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे भी काम करेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक पे भी काम करेंगे, और ऐसे टॉपिक जो इंपॉर्टेंट टॉपिक के लिए जरूरी है, ऐसे टॉपिक को भी समझना जरूरी होता है। इस पे काम कर सकते हैं इन चार महीनों में, अच्छी तैयारी किया जा सकता है। बेटा एक बात और सोचो कि इन चार महीनों में क्या सचमुच में अगर हम पूरा दृष्टि डालते हैं सभी सब्जेक्ट के ऊपर तो कहीं ऐसा नहीं लगता है बायोलॉजी में बारह चैप्टर होते हैं, केमिस्ट्री में दस ग्यारह अगर रिड्यूस हो गया है तो दस ग्यारह चैप्टर हो गए। लेकिन अब बात होता है कि यहीं पे फिजिक्स की बात करते तो पंद्रह चैप्टर, मैथ्स की बात करते तो लगभग चौदह चैप्टर, हिंदी और इंग्लिश सबको अगर मिला दे काउंट कर दिया जाए तो बेटा साठ पैंसठ सत्तर चैप्टर हो जाते हैं। इतने चैप्टर्स को पूरी तरह से समझ पाना इन चार महीनों में पॉसिबल है। बेटा सबसे बड़ी चीज है कि डर से कुछ भी पॉसिबल नहीं है, और डर छोड़ दो और सही सिस्टम में आ जाओ तो सब पॉसिबल है।
क्या करना होगा? फिर मैं कहता हूं कि मेरे इस वीडियो के यानी इस क्लास के अंत तक बने रहिए, मैं पूरा जवाब दूंगा। और हां, बातों को मानेंगे पॉसिबल है, नहीं मानेंगे इंपॉसिबल। सारी दुनिया यही कहती है कि शिक्षक की बात माने, आज हम तरक्की कर चुके हैं, हम अच्छा कर रहे हैं। बेटा ये सारी बातें कि आज से चार महीना, अब तो कई बच्चों के पसीने आने लगे। हाँ यार, सच में मैं सोच ही नहीं रहा था, मेरे पास तो बहुत समय है। कहीं कहीं पे बच्चे इस समय को बहुत छोटा मानते हैं और कहीं कहीं पे इस समय को बहुत बड़ा मानते हैं। अभी तो यार दिवाली के बाद पढ़ेंगे, दिवाली आएगा तब देखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रट्टा मार के जाएंगे। बेटा क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ एक ऐसा समय होता है, ऐसा कोर्स होता है, ऐसी पढ़ाई होती है जिसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट में नहीं, उसे समझ के जाना पड़ता है, सिर्फ रट्टा में काम नहीं चलता, क्योंकि आंसर लिखते लिखते कई गलतियां हो जाती हैं और पता ही नहीं चलता कि क्या गलती कर डालें। गलतियों को खुद को ही ढूंढना पड़ता है, गलतियों को खुद को पहचानना पड़ता है। मैंने जो आंसर लिखा वो गलत लिखा हूं कि सही लिखा हूं, खुद को पहचानना पड़ता है। तभी तो आप हायर स्कूल या हायर सेकेंडरी कहलाते हैं। तो चलिए हम यहीं पे बात करते हैं, हम क्या करें जो आज से करना है। 90 प्लस मार्क्स ला सकते हैं, बस डीमोटिवेट मत होइए, मोटिवेट होइए। अपने आप को अपने हाथों में लिख लीजिए, कॉपी में लिख लीजिए कि आज मैं स्टार्ट करूंगा पढ़ाई। लेकिन कैसे करना है इस बात का जरूर ध्यान रखें। कुछ बातों पे ध्यान दें। पहली बात तो यही है कि चार महीने में ही पूरे सिलेबस को हमको पूरा करना है, यह बात आपको सोचना है। यानी इकतीस दिसंबर, यानी भैया इकतीस दिसंबर हम कोर्स पूरा, एक जनवरी रिवीजन, ऐसे रिवीजन जिसमें अब तो बनेंगे भैया, कोई भी क्वेश्चन आएगा हम हंड्रेड परसेंट लाएंगे। तो क्या करना होगा बच्चों, इस बात पे ध्यान दें। सबसे पहली बात तो यही कहूंगा कि आपको टाइम टेबल सेट करने पड़ेंगे, टाइम टेबल बनाने पड़ेंगे। कैसा टाइम टेबल? जो रोज बना सकें। ये टारगेट पूरा करो आज रात तक कि मैं कल क्या पढ़ूंगा। यहां पर टाइम टेबल कैसा होगा, हर दिन करना पड़ेगा। यानी आपको प्रतिदिन का, प्रतिदिन, आज हमने पढ़ाई कर लिया दिन भर का जो भी है, जैसे आपने कर लिया, जब आप सोने जाएं तो उससे पहले एक टाइम टेबल सेट करो कि मैं कल क्या पढ़ने वाला हूं, कौन कौन से टॉपिक, कौन कौन से चैप्टर पढ़ूंगा। हर एक NOTES कॉपी, हर एक चैप्टर और टॉपिक पे आपको निशान लगाने मैंने आज इतना पूरा कर लिया है, अब अगला पारी इसकी है। तब जाकर के हम दिन रोज हम कुछ ना कुछ ऐसा कर जाएंगे जो आगे की पढ़ाई के लिए जरूरी होगा। दूसरी बात बेटा, आपको चार प्लस चार की पढ़ाई करना है, यानी कि टोटल आठ घंटे। टोटल आठ घंटे। ये चार प्लस चार क्या है बेटा? अगर आप सेल्फ पढ़ाई कर रहे हो, खुद ही पढ़ाई कर रहे हो, अगर आप ये सोचते हो कि यार मैं अपने दम पे कर लूंगा, किसी शिक्षक की मुझे जरूरत नहीं है, किसी टीम की जरूरत नहीं है, किसी बैच की जरूरत नहीं है, किसी ट्यूशन की जरूरत नहीं है, किसी स्कूल की जरूरत नहीं है, तो भैया एक बात याद रखना, ये आप किसी भी चीज को अपने लेवल पे नहीं समझ सकते हैं पुस्तकें पढ़ करके। ये हमेशा याद रखिए, क्योंकि आप साइंस पढ़ रहे हो और उसके लिए अगर चार घंटे एक ऐसा टीचर पढ़ा है जो बहुत अच्छा सिखा सके, बहुत अच्छा पढ़ा सके, बहुत अच्छा बता सके, तो ये होता है आपका ट्यूशन टाइम, यानी कि कोई भी बैच या कोर्स के साथ। यह है टीचर के साथ आपको क्लास करना है, चार घंटे का क्लास और चार घंटे का सेल्फ स्टडी। यानी ये चार घंटा किसी टीचर के साथ, आप भाई चार घंटा मैं क्यों बोला, क्योंकि आपके पास है सब्जेक्ट पांच, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, हिंदी और इंग्लिश। डेली आपकी क्लास हो रही है, एक दिन हिंदी एक दिन इंग्लिश हो रही है, इसके हिसाब से चार घंटे की क्लास हो रही है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, और एक होता है आपके पास इंग्लिश और एक होता है हिंदी। हिंदी को, हिंदी और इंग्लिश को अल्टरनेट डे पे कर सकते हैं, लेकिन फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, जो बायो नहीं लिए वो मैथ्स लिए होंगे, तो वो आपको ये तीन सब्जेक्ट को डेली एक एक घंटे आपको तो देखना ही पड़ेगा, यानी कि एक तरह से चार घंटे पढ़ाई में लग जाएगा। अगला जो चार घंटा बचता है, जो आपने अभी टीचर ने आपको सिखाए, समझाए, पढ़ाए, उसका रिवीजन करने का होता है। देखिए आप आठ घंटा पूरा पढ़ें भाई, जब तक आपको किसी चीज के समझ नहीं आएगा तब तक आप उस पर अच्छा मेहनत नहीं कर सकते हैं। आप ये सोच रहे होंगे यार मैंने ये पढ़ लिया, टीचर ने स्कूल में तो बोले हैं कि टीचर ने ये वाला चैप्टर समझ जाओगे, वो वाला चैप्टर समझ जाओगे। कई स्कूल में मैंने एक चीज देखा है कि टीचर आते हैं क्लास में बोलते हैं, जैसे मैं मैं खुद जानता हूं इस बात को, मेरे स्टूडेंट बताते हैं इस बात को कि सर टीचर आते हैं और ये बोलते हैं कि बेटा ये वाला चैप्टर ना तुम लोग खुद ही पढ़ सकते हो, और किसी चैप्टर में जाते हैं तो बोलते हैं कि ये वाला टॉपिक तुम खुद ही पढ़ सकते हो, देखो यहां से ये है, अंडरलाइन करो, अब इसको पढ़ लेना। भैया साइंस है। छोटी छोटी बातें हम आम बातों को नहीं समझ सकते हैं बिना किसी के बताए, तो ऐसी चीज है जो विज्ञान है जिसको विकसित होने में हजारों वर्ष लगे हैं, उन चीजों को समझने के लिए किसी न किसी गुरु की आवश्यकता तो पड़ेगी ही। फिर उसके बाद आप जब पढ़ोगे ना तो बड़ी आराम से पढ़ लोगे, बड़ा आराम से समझ लोगे और उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है ये भी पता चल जाएगा और एग्जाम की तैयारी इस तरह से हो जाती है। तो इस तरह से रोज आपको कम से कम आठ घंटे पढ़ने होंगे। दूसरा बेटा एक बात बोलना चाहूंगा कि आप भटकिए मत, भटकना बिल्कुल नहीं, क्योंकि कई बच्चे यूट्यूब पे भटक रहे हैं, कुछ बच्चे कुछ और भी इधर उधर मतलब ट्यूशन के लिए इधर उधर भटक रहे हैं। अब बेटा आप ट्यूशन कहीं भी अटेंड करोगे तो एक बात तो सोचो, उनके कोर्स आगे निकल गए हैं, क्या वो आपको शुरू से पढ़ाएगा? जब भी एंट्री करोगे बीच से जाओगे और बीच से कुछ नहीं समझ में आएगा। स्कूल में भी अगर अभी तक कुछ नहीं समझ पाए हो तो वो आपको, आपको पकड़ के नहीं चलेंगे आप। तो अब समझ लो कि कोई भी ट्यूशन अभी नहीं है जिसका कोई नया बैच स्टार्ट हो रहा है, याद रखिए यहीं पर आप गड़बड़ कर जाएंगे। या कुछ बच्चे ऐसे हैं जिसको स्कूल में नहीं समझ में आ रहा, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिसको ट्यूशन में नहीं समझ में आ रहा अभी भी, अभी तक उन्होंने शुरू भी स्टार्ट से भी उन्होंने करा है तो भी उनको समझ में नहीं आ रही है। तब प्रॉब्लम कहां है? प्रॉब्लम है कि उन्होंने आपको जो भी चीज समझाया, जो भी टॉपिक आपके पास लाया, वो आपकी समझ के लेवल पर ला करके आपको नहीं समझाया। तो आपकी समझ के लेवल पर लाने वाला कोई तो होगा, मैं बताऊंगा वो कौन होगा, अभी आप आगे चलिए। तो इस तरह से ये ट्यूशन है या दूसरे क्लासेस हैं, तो ये जो है इसमें नहीं भटकने का। आप जब भी कुछ करते हैं तो आपको स्टार्ट से स्टार्ट करने वाला ही कोई क्लास, यानी कि आप मैं बोलूंगा जीरो से स्टार्ट करने वाला क्लासेस आपको अटेंड करना पड़ेगा, तब जाकर के, यानी कि चैप्टर वन से स्टार्ट करने वाला आना चाहिए, चैप्टर वन से स्टार्ट करने वाला होना चाहिए, तब जाकर के आप समझोगे। इस बात का भी ध्यान, ध्यान रखना होगा आपको। फिर बात करूंगा समय का सदुपयोग इस तरह से करेंगे। बेटा यहां पर और बात है कि जब तक सेल्फ स्टडी नहीं करोगे तब तक नहीं हो सकता, मैंने ये भी बताया आपको। और एक और चीज बहुत बड़ी है जरूरत, वो है तीसरी बातें आपको सुबह उठने की है। सुबह उठना है, सुबह उठोगे फ्रेश माइंड रहता है, आप एक रिवीजन उस टाइम आराम से कर सकते हो, या आज होने वाले क्लास के बारे में थोड़ा पढ़ सकते हो, तो दो घंटे और एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, प्लस दो घंटे एक्स्ट्रा मिलते हैं।
इस तरह से डेली आप 8 से 10 घंटा पढ़ाई कर सकते हो और आपकी एनर्जी भी बनी रहती है और उत्साह बना रहता है। यार मैंने ये पढ़ा, यार 2 घंटा मेरा एक्स्ट्रा हुआ और कल के लिए एक्स्ट्रा उत्साह बनता है। जहां उत्साह वहां मन चंगा हो जाता है। ये सारी बातें आप ध्यान रखें, आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। अब मैं सवाल करता हूं कि यहीं पर आपके पास आता है, मैं यहीं पर एक बोल रहा था कि वाईटी यूट्यूब, कभी इस टीचर का देखते हो, कभी उस टीचर का देखते हो, कभी कहीं से देख रहे हो, कभी बीच से देख रहे हो। इसमें क्या होता है, इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि आप किसी दिन देख रहे हो, किसी दिन नहीं देख रहे हो, किसी दिन देखे तो कभी आधा देखे, थोड़ा देखे, 2 मिनट देखे, 10 मिनट देखे, 15 मिनट देखे। अगर आप रेगुलर हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, किसी एक टीचर के साथ जुड़े हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहां पर हमेशा याद रह-, रहता है दिमाग में कि यार ये वाला टीचर से मैं समझ लिया हूं तो एक बार दूसरे टीचर समझने की कोशिश करता हूं, फिर वहां पर जाते हैं, इधर उधर भटकते रहते हैं। दूसरी बात होती है, जैसे ही यूट्यूब ओपन करते हो बेटा इतने सारे शॉर्ट्स आते हैं ना, इतने सारे डिस्ट्रैक्ट करने वाले वीडियोस आते हैं ना, वो आपको अपने में खो लेते हैं। यानी आप तो जा रहे हैं मंदिर पूजा करने, रास्ते में मिल जाती हैं मेनकाएं, परियां मिल जाती हैं, उसमें खो जाते हैं। तो ध्यान रखिए, यही वजह है कि ये मोबाइल से ना यहां पर खतरा होता है। मोबाइल खोलने पे कोई खतरा नहीं है, मोबाइल पे यूट्यूब ओपन करने पर खतरा आ जाती है, इंस्टाग्राम खोलने पर खतरे स्टार्ट हो जाते हैं, WhatsApp ओपन करने पर, क्योंकि इतने सारे दोस्तों का वो WhatsApp आते हैं ना कि आप उनको रिप्लाई करे बगैर आपका मन नहीं रहता है। फेसबुक ओपन करने पर आता है। तो इन सबको छोड़ो बेटा। हम जानते हैं जिन बच्चों ने अपने मोबाइल पे इन चीजों को हटा करके सिर्फ पढ़ाई वाला एजुकेशन के लिए ही रखा है, आप जानते हो कई ऐसे एजुकेशन मीडिया है जो अपना टैब देते हैं कि भाई आप मोबाइल नहीं छूना है, आपको सिर्फ हमारा टैब रखना है। यहां पर हम कहते हैं बेटा इतना टैब आप रखोगे, खरीदोगे तो उसमें ज्यादा महंगा हो जाएगा, सो उतने खर्चे नहीं करने हैं आपको। आपकी मोबाइल को ही टैब की तरह एक बेहतर पढ़ाई स्टडी टैब की तरह लेंगे, एजुकेशनल टैब की तरह यूज करेंगे तो ज्यादा फायदा करेगा आपके लिए। आपके पेरेंट्स को भी सुकून होगा कि मेरा बेटा नहीं देखता यार ये सब चीजें, मेरा बेटा जो है या मेरे बच्चे जो हैं सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करता है अपने मोबाइल में, मैं उसके लिए निश्चिंत हूं। वो चीज देखने पड़ेगा। यहां पर भी हम लोग जब देखते हैं आप लोग पढ़ाई इधर चल रही है हमारी, या ध्यान लगा के पढ़ा रहे हैं, योग धोख कर रहे हैं, लेकिन होता क्या है इधर बच्चे आपस में बात करें, हाय मीना, हाय लीना, हाय सीना, दुनिया भर का, अरे राहुल क्या चल रहा था, कल तो तुम नहीं आए थे, कुछ भी बोल रहे हो आप लोग चैट में, पढ़ाई कहां हो रहा है भाई, वो आपस में चैट हो रहा है। सिर्फ मेरी वीडियोस की बात नहीं करो, किसी की भी वीडियो खोल के देखता हूं, कि कई कई वीडियो देखता हूं तो वहां पर आपस में लोग गाली दे रहे हैं एक दूसरे को। बेटा ऐसे पढ़ाई नहीं होती है, पढ़ाई अब कंसंट्रेट हो जाइए। अब आगे की बात करता हूं कि भाई अगर आप इस पढ़ाई को इसी लेवल पे ले जाना चाहते हैं कि हर दिन 8 घंटे की मेहनत से, 8-10 घंटे की मेहनत से, 6 से 7 घंटे की मेहनत से भी हमारे द्वारा 4 घंटे की मेहनत अगर आप करो, और वो भी स्टार्ट से चैप्टर 1 से पढ़ाई करोगे, स्टार्ट से 0 लेवल से पढ़ाई करोगे, तो बेटा एक एक चीजें सीखोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और सारी चीजें आपको मिलने लगेंगी। तो मैं वही बताने वाला हूं। हमने इसीलिए हमने अपना टीम तैयार किए हैं। अब भी आपको स्टार्ट से पढ़ाने के लिए वो चार घंटे, चार, चार महीने की पढ़ाई में आपको पूरा कराने की। इस बैच को कहते हैं हम लोग क्रांति, क्योंकि अब आपके, आपके मन में, आपके दिलो दिमाग में पढ़ाई की क्रांति ला रहे हैं। और इस पढ़ाई की क्रांति वाला जो बैच है इसको ज्वाइन करिए बच्चों, क्योंकि अब आपके पास टाइम बिल्कुल नहीं है आगे कुछ समय बर्बाद करने का। जरा भी, जरा भी, कुछ भी समय, थोड़ा भी, कैसा भी हो, समय मत बर्बाद करिए। आपको ऐसे डिस्ट्रैक्ट करने वाले दोस्तों को छोड़िए, आप ऐसे वीडियोस को छोड़िए जो डिस्ट्रैक्ट करते हैं, ऐसी चीजों पर जाना, सिर्फ पढ़ाई करना। और बच्चों याद रखना, दो चीजों का उपयोग बहुत जरूरी है सही समय पर। समय का सदुपयोग हमेशा करें और पैसे का भी सदुपयोग हमेशा करें। ये दोनों ही चीजें, समय तो कभी नहीं आता, पैसा एक बार आ जाता है, लेकिन गया हुआ पैसे के लिए पछतावा भी तो होता है। तो याद रखना, समय का उपयोग करें और पैसे को उसी जगह लगाएँ जहाँ एजुकेशन। याद रखना, जो विकसित देश हैं, डेवलप कंट्री हैं, वो सबसे ज्यादा खर्च करता है तो एजुकेशन पे करता है, और हम सबसे ज्यादा खर्च करते हैं तो नुक्कड़ में जाके समोसे खाने में करते हैं। दोस्तों से भी बात करेंगे, अभी वो खिलाएगा, अभी तेरा बर्थडे आएगा, केक कौन सा ला रहा है, ये चलता है। आइसक्रीम खिलाएगा, नहीं बेटा, चॉकलेट वॉकलेट की बात छोड़िए, करिए उस पैसे का यूज अपने पढ़ाई में। तो बात यही है कि क्लास ट्वेल्थ की पढ़ाई के लिए मैंने क्रांति बैच लाया है, जो कि 18 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। याद रखिए कब से स्टार्ट हो रहा है, 18 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। और आपके लिए वो सारी चीजें चैप्टर 1 से पढ़ाई होगी। इसकी सबसे बड़ी विशेषता है बेटा कि ये रोज लाइव आएगा, यानी कि बिल्कुल जैसे हम आपको अभी बात कर रहे हैं ना, बिल्कुल वहाँ पर आप एक ऑफलाइन एक ट्यूशन में जाकर के पढ़ने जैसे फीलिंग आती है। आपको छूना नहीं है, आपको कोई, अ, चैट वैट करने की जरूरत नहीं। अगर करने कुछ जरूरत है तब करिए, नहीं तो फिर भाई पढ़ाई पे तो ध्यान दीजिए पहले, आप बिल्कुल सीखेंगे। तो लाइव में आइएगा, देखिएगा, जो आपको एक स्कूल में पढ़ाया जाता है बिल्कुल उसी की फीलिंग आती है, वही पढ़ाई होता है। यह मिलेगा आपको लाइव, डेली लाइव। फिर ये कब से कब तक है भाई? रोज सोमवार से शनिवार शाम को होगी रोज क्लासेस। 6 दिन की लाइव क्लास है, हर सब्जेक्ट में लाइव क्लास है। इंग्लिश और हिंदी रिकॉर्डेड मिलेगा, क्योंकि हर एक, अ, स्टेट में थोड़ा सिलेबस अलग होने की वजह से हम उनको अलग-अलग तरह से हर एक स्टेट को देते हैं। फिर बात करते हैं आगे कि स्पेशल बैचेस। बेटा मैथ्स ग्रुप के लिए, बायोलॉजी ग्रुप के लिए अलग बैच है और मैथ्स वालों के लिए अलग बैच है। एडमिशन लेते समय हमें जरूर बताइएगा कि आप बायोलॉजी ग्रुप से हैं कि, कि, अ, मैथ्स ग्रुप से हैं। बायोलॉजी वालों को अलग तरह से ट्रीट किया जाता है, फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों में आते हैं, लेकिन दोनों के पढ़ने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है, इसलिए उनको अलग तरह से ट्रीट किया जाता है।
बेटा चैप्टर टेस्ट होंगे, पढ़ो, थोड़ा टेस्ट दिलाओ, आपके दिमाग को चलाओ कि अरे यार मैं थोड़ी देर पहले क्या पढ़ा था, मैं अभी कुछ दिनों से जो पढ़ रहा हूं, जो चैप्टर, उसके क्वेश्चन को मैं बना पाता हूं कि नहीं। कुछ क्वेश्चन आगे के भी हो सकते हैं, पीछे के भी हो सकते हैं, लेकिन इससे क्या होगा कि आप में कसावट आएगी, हाँ इस क्वेश्चन का ये आंसर हो सकता है, आप गलत दे रहे हैं सही दे रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन उस टेस्ट के बाद उसका आंसर भी तो आपको मिलने वाला है, इससे आपको उसकी जानकारी अच्छी हो जाएगी। बात करते हैं यहां पर, और हां बेटा टेस्ट देने से फायदा क्या होता है, दो फायदे होते हैं। एक तो एग्जाम के स-, एग्जाम दिलाते समय इस टेस्ट को दिलाने से एक, जब आपने क्वेश्चन सॉल्व किया होगा तो आपकी जो स्पीड है एक तरह से बनती जाती है, और दूसरा एग्जाम के समय डर नहीं रहता है। जब भी चैप्टर के बाद आपको टेस्ट होगा, और यह बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। और एक बात समझ लीजिएगा, ये सारे सब्जेक्ट में देखने को मिलेगा। अगला है रिवीजन सेशन, रिवीजन मैराथन। बेटा जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपका मैराथन क्लासेस होंगे और वन शॉट रिवीजन होगा। अगर ये मिलता है तो फायदा क्या हुआ? फायदा ये हुआ कि जो आपने पढ़ा है, हमने जो पढ़ाया है वो तो पढ़ा दिए, लेकिन एक बार और पढ़ाया जा रहा है, आपके साथ मैराथन दिया जा रहा है, यानी अब उस चैप्टर की तैयारी की जा रही है। एग्जाम से पहले जब जाते हैं, एग्जाम से पहले तो वो सारी चीजों को आपके दिमाग में रिमाइंड करा जाता है, भाई आप तो एक तरह से आपकी अच्छी तैयारी हो जाती है। और बेहतरीन तैयारी के लिए बहुत जरूरी भी होता है कि आपका रिवीजन भी हो। साथ में सुपर 50 क्वेश्चंस होंगे, सुपर 50, अ, PDF होगा। इसमें क्या मिलेंगे आपको? यहां पर आपको मिलेगा 50 इंपॉर्टेंट सवाल, जिससे फायदा क्या होगा कि आपको इधर देखो भाई, जो जो पढ़ाया जाएगा उसमें सबसे महत्वपूर्ण तो यही है कि आपको किसी बुक को पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। यानी बुक पढ़ करके अब यार अब समय कम है तो हम ये चाहते हैं कि हम जो देंगे उसी से एग्जाम में आना है और उसी से फंसना है, तो भाई वो करिए जो हम कह रहे हैं। तो इधर उधर बुक वगैरह आपको पढ़ के आपको टाइम बर्बाद नहीं करना है, इधर उधर से क्वेश्चन लाने की आपको जरूरत नहीं है, किसी तरह से समय ना बर्बाद हो, सब कुछ यहीं से आपको मिलेगा। और क्या है, कंप्लीट सिलेबस कंप्लीट कराएंगे बेटा, स्टडी मटेरियल मिलेगा और जो NOTES है वो है, और प्रीवियस के, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे और डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे बेटा। ये सब देने वाले हैं ये हमारे सबसे बेहतरीन टीचर्स। इसमें हैं गणित में Deepak Sir, जीव विज्ञान में, अ, विजेता मैम और जीव विज्ञान में Yogesh Sir. रसायन में दो नाम आते हैं हमारे पास, एक vikram sir है यानी कि मैं, और एक पूनम मैम है। भौतिकी में विपिन सर और Gopal Sir आ रहे हैं और इंग्लिश में आ रही है Bhumika Ma'am. ये सब देंगे आपको सबसे बेहतरीन आपकी पढ़ाई। बेटा इन टीचरों की पढ़ाई आप जानते भी होंगे, देखे भी होंगे। और हां याद रखो, मैं आपको आज यही बताने आया हूं कि आप इस कोर्स के साथ आइए, आपको बहुत कुछ मिलेगा और कम समय बचा हुआ है तो अच्छे से जुड़िए ना, क्यों इधर उधर भटक रहे हैं आप लोग? जितना भटकोगे बेटा, देखो साल भर समय बर्बाद, देखो दो तरह के लोग होते हैं, एक समय बर्बाद करते ही रहते हैं, करते ही रहते हैं, क्या उनमें आप आते हैं? और दूसरे तरह के लोग होते हैं जो अपने समय का सदुपयोग करते हैं, किसी की परवाह नहीं करते हैं, क्या आप उनमें आते हैं? देखिए जो जिसमें आएगा उसी के अनुसार उसकी तरक्की भी तो है। चलिए साहब हम बात करते हैं इस बैच को, इस बैच की कीमत है वो है 9,999, लेकिन अभी ऑफर पीरियड चल रहा है 8 अगस्त से 13 अगस्त तक, ये मिलेगा आपको 4,999 में। हमें WhatsApp कर सकते हैं, हमें गूगल शीट पर दे, Google form दिया है उसको भर के बता सकते हैं, अपनी जानकारी दे सकते हैं और एडमिशन लेने के लिए आप इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। नंबर है zero one two four seven one five eight two five zero. क्रांति बैच का हिस्सा बनने के लिए हमें कॉल करें या WhatsApp करें या Google form भरें, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने नीचे दिया है। आप समझ सकते हैं आप सब बहुत अच्छे और बहुत समझदार हैं, इसीलिए पढ़ाई करते हैं और इसीलिए हमारे इन हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो ध्यान रखिए, हमारे साथ बने रहिए। हमारे इस कार्यक्रम यानी कि ये बैच आपको बहुत बेहतर बनाएगा, हमारे साथ आइए। और आज की बातें बस इतना ही, धन्यवाद।